सो ये बात है उन दोनों की जब मैं भागते भागते इस विलेज पे आ गया था, क्योंकि हमारा पुराना बेस जो है वो किसी ने TNT लगा के उड़ा दिया था और तब से हम ये छोटे से वुडन हट में रह रहे थे। अब हमें ये पूरी जगह साफ करके यहाँ पे ये छोटा सा हट हटा के एक नया सा Modern House बनाना है और ये सब हमें बिना किसी स्पेशल टूल के आयरन गियर में करना पड़ेगा। सो इस वाले वीडियो को बनाने में मुझे 2 हफ्ते से ज़्यादा का टाइम लगा है, बट आपको सिर्फ 2 सेकंड लगेंगे इस वाले वीडियो को लाइक करने में और चैनल को सब्सक्राइब करने में। तो सबसे पहले मैंने एक आयरन की शवल बना ली और ये वाली जगह को साफ़ करना स्टार्ट कर दिया। सो ये वाली जगह को साफ़ करने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा, बट आप एक छोटा सा टाइम लैप्स एंजॉय कर लो। अभी पूरी जगह को ट्रांसफॉर्म करने के बाद मैं जब यहाँ से जा रहा था तो मेरे पीछे 2 प्लेजर पड़ गए, बट मैं फटाफट यहाँ से निकल गया क्योंकि मैं अभी रेड जो है ट्रिगर नहीं करना चाहता। जब वो डिस्पॉन हो गया तब मैं बाहर आया और ये बहुत सारी डर्ट मैं कलेक्ट कर चुका था स्टोन के साथ और कुछ वुड भी इकट्ठा कर चुका था। बट अभी मेरे को Modern House के लिए कुछ नई चीज़ें कलेक्ट करनी थी जैसे सैंड एंड ग्रेवल। तो मैं फटाफट यहाँ से आयरन लेके कुछ शवल्स बना के सैंड एंड ग्रेवल ढूंढने के लिए निकल गया। अब पास में ऐसी कोई जगह नहीं थी या कोई सैंड वाली बायोम नहीं थी जहाँ से हम ढेर सारा सैंड कलेक्ट कर सकते थे। ऐसे में बस एक ही आइडिया था हमारे पास, वो था लेक, क्योंकि लेक में सैंड और ग्रेवल दोनों चीज़ें मिल जाती है। फटाफट से पास वाले लेक में सैंड एंड ग्रेवल इकट्ठा करने के लिए चले गए। सो पूरा एक दिन माइन करने के बाद हमारे पास ढेर सारा सैंड आ गया था और अभी हमें ग्रेवल की ज़रूरत थी, तो मैंने फटाफट से कुछ डोर्स बना लिए और पानी के अंदर चला गया ग्रेवल माइन करने के लिए। अब कुछ देर माइन करने के बाद मेरे पास बहुत सारा ग्रेवल आ चुका था और मैं फटाफट अपने बेस पे पहुंच गया था क्योंकि अभी मुझे वाइट डाई कलेक्ट करनी थी और वाइट डाई मेरे पास थी नहीं क्योंकि वो बोन मिल से बनती है। तो मैंने फटाफट से अपने आयरन इकट्ठा कर लिया, कुछ शेयर्स बना लिया और फटाफट से यहाँ से निकल गया बहुत सारे लीव्स कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि शेयर्स की हेल्थ बहुत कम होती है। थोड़ी देर लीव्स कलेक्ट करने के बाद दोनों शेयर्स जो मैं लाया था वो ख़त्म हो गई, तो मैं फटाफट अपने बेस पे वापस आ गया ऑटोमेटिक बोन मिल फार्म बनाने के लिए। बट उसके लिए मेरे को थोड़ा आयरन चाहिए था क्योंकि मुझे 2 हॉपर बनाने थे और मेरे पास आयरन तो था नहीं। तो बाहर जाते हुए मुझे सामने वाले पहाड़ी पे थोड़ा सा आयरन दिखा, मैं फटाफट वो वाली पहाड़ी पे चला गया। बट यहाँ पे थोड़ा आयरन नहीं भाई साहब, बहुत ज़्यादा आयरन था।
तो नीचे मुझे जितना भी आयरन मिला था वो सब मैंने कलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैं थोड़ा ऊपर चला गया, भाई यहाँ पे तो आयरन ही आयरन था और ढेर सारा कोल भी था। तो मैंने जितना भी मैं कलेक्ट कर सकता था तो मैंने कलेक्ट कर लिया। उसके बाद जब मैं यहाँ से बाहर जा रहा था तो मुझे ना ये वाइट कलर के ब्लॉक्स दिखे, तो मैंने ये सोचा चलो ये वाले ब्लॉक्स भी कलेक्ट कर लेते हैं। तो हाफ स्टैक कलेक्ट करने के बाद मेरा पिकैक्स टूट गया, तो मैं फटाफट यहाँ से वापस चला गया और जाते जाते थोड़े और लीव्स कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ से ढेर सारे लीव्स कलेक्ट करने के बाद मैं फटाफट से अपने घर के पास आ गया और जितना भी मेरे पास आयरन था वो सब समेल्ट करके कुछ हॉपर बना लिए और फिर घर के बाहर मैंने दो गड्ढे कर दिए, उसमें मैंने चेस्ट लगा के चेस्ट के ऊपर एक हॉपर लगा दिया, हॉपर के ऊपर मेरे पास एक कंपोस्टर था वो लगा दिया। अब कंपोस्टर के ऊपर मैंने एक और हॉपर लगा दिया। अब लास्ट में बचा एक और चेस्ट जो मैंने इस हॉपर के ऊपर एडजस्ट कर दिया। अब जो टॉप वाला ये चेस्ट था ना, इसमें मेरे को जितने भी मेरे पास लीव्स वगैरह थे, सीड्स वगैरह थे, प्लांट्स वगैरह थे, वो मैंने लगा दिए और बाद में जितना भी बोन मिल था वो कन्वर्ट होके नीचे वाले चेस्ट में आने लगा। बाद में खाना ढूंढते ढूंढते मैं विलेज पे पहुंच गया। फटाफट से एक होवे बना ली और यहाँ पे जितने भी हे बिल्स थे वो सारे कलेक्ट कर लिए। तो आगे चल के मुझे एक यूनिट पोर्टल भी मिला। पोर्टल के चेस्ट में मुझे ढंग का सामान नहीं मिला। उसके बाद मैं यहाँ से चला गया और विलेज के चेस्ट को लूटने लगा। तो यहाँ पे भी मुझे कुछ ज़्यादा कुछ मिला नहीं, तो एक चेस्ट में थोड़े बहुत ब्रेड और थोड़े बहुत एप्पल मिला। उसके बाद मैं अपने बेस पे वापस आ गया। जितना मेरे पास बोन मिल था उसको वाइट डाई में कन्वर्ट कर दिया, फिर सैंड एंड ग्रेवल के साथ मिला के कॉन्क्रीट बना दिया। उसके बाद थोड़ा बहुत आयरन लिया, कुछ पिकेक्स बनाई, फिर मेरे पास जितना भी कॉन्क्रीट पाउडर था उसको पानी के साथ मिला के कॉन्क्रीट बना दिया। अब कॉन्क्रीट मेरे पास हो चुका था। अब मुझे चाहिए थे स्टेयर्स और कॉन्क्रीट से स्टेयर्स नहीं बनती, इसलिए मैं फटाफट से चला गया यहाँ से विलेजर के साथ ट्रेडिंग करने के लिए, क्योंकि एक मैसन होता है जो हमें क्वार्ट्स देता है और क्वार्ट्स के हम स्टेयर्स बना सकते थे। तो सबसे पहले मेरे को उसको अपग्रेड करना पड़ा, फाइनली उसे क्वार्ट्स लेने पड़े, बट ये उतने ज़्यादा क्वार्ट्स नहीं देता था। सो मैंने कुछ बकेट्स बना लिए, जहाँ पे मुझे लावा मिला वो कलेक्ट कर लिया। फिर अपने विलेज के पास अपने रूइन पोर्टल को रिपेयर करना स्टार्ट कर दिया, लावा लगा दिया, ऑब्सीडियन बना लिया और फाइनली वो रिपेयर हो गया था। अब जो फायर चार्ज मिला था उसे मैं पोर्टल को रिएक्टिवेट कर लिया और फटाफट से मैं चला गया नेदर में। और ये वाला पोर्टल जो है ना बेसॉल्ट बायोम में खुला था और आसपास ही कुछ अच्छी बायोम्स भी थी, तो मैं फटाफट से चला गया और मेरे को जितने भी क्वार्ट्स मिले ना सारे मैंने इकट्ठे कर लिए। और फाइनली क्वार्ट्स कलेक्ट करने के बाद मैं फटाफट अपने बेस पे वापस आ गया। अपने Modern House के लिए मैंने जितनी भी चीज़ें कलेक्ट कर ली थी ना वो सारी चीज़ें उठा ली और अपना Modern House बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया।
अब अगर आप यहाँ तक देख रहे हो इसका मतलब ये है कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। सो नीचे वाले फ्लोर पे मैंने कॉन्क्रीट पाउडर लगाना स्टार्ट कर दिया और मेरे पास एक वाटर बकेट भी था, उसकी मदद से मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया कॉन्क्रीट में। और मैंने जो ढेर सारे क्वार्ट्स इकट्ठे कर लिए थे, नेदर क्वार्ट्स, उनकी मदद से मैंने कुछ स्टेयर्स बना ली और यहाँ पे लगाना स्टार्ट कर दिया। मैं एक्चुअली ना इसको गिलास नहीं लगाना चाहता था, मैं सोचता था इसको पानी के साथ कन्वर्ट करके मैं कुछ ऐसा बना दूं, बट जैसे मैंने लगा दिया पानी हर तरफ से फैलने लगा। सो मुझे मजबूर होकर ये सारा तोड़ना पड़ा और यहाँ पे जो जितने भी मैंने स्टेयर्स लगाए थे वो सारे उठाने पड़े और वापस से मैंने को कॉन्क्रीट के साथ उसको रिप्लेस करना पड़ा। और रिप्लेस करने के बाद मैंने फटाफट अपना हॉर्स लिया, कुछ डाई ढूंढने के लिए गया था क्योंकि अब ग्लासेस को कलर भी करना था, तो ब्लू कलर की डाई मैंने इकट्ठे कर ली। कुछ ग्लासेस मेरे पास पड़े थे, मैंने स्मेल्ट करने के लिए लगा दिए थे और फिर ब्लू डाई एंड ग्लासेस को मिला के मैंने ब्लू ग्लासेस बना दिए और लगाना शुरू कर दिया।
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.